नमस्कार, मैं को डॉप्टर शेला अगरवाल और मैं एक डर्मटोल्जिस्ट। डर्मटोल्जिस्ट का काम होता है आपको आपकी स्किन केर सिखाना एन हमारी बॉडी का पार्ट है जो ज्यादा तर बहुत दुख में रहता है लेकिन हम उसके लिए कुछ करते नहीं वह है हमारे पैरों की एडिया, सदी में तो एडिया फटी ही है लेकिन कर्मी में भी क्योंकि जब हम ओपन चपल्स पहन रहे होते तो धूल मिट्टी की वज़ए से एडियों में दरारे रहती है अब एडियों की करारे महीने में एक बर पेडिक्योर करने से ठीक नहीं होगी उसके लिए जरूरी है कि आप रूटीन में अपने पैरों कर ध्यान रखें देखे पैर जो है वो हमारे हूडे वज़न को ले रहा है तो अगर आपकी एडियां भटी होगी और पैर आपका वज़न नहीं ले लेगा तो आपको गॉंस की शिकायत को ले लगेगी जूते पहना मुश्किल हो जाएगा पहली बात यह जाएं कि एड़े की जो स्किन होंथी है वो बिल्कुल अलग स्किन होती है इस 20 लेयर्oten अगर हमारे स्किन के पांच लेयर है तो हमारी में 20 लेयर है और इस एड़े की सकिन में आप देखेंगे कहीं और हैं कोई पोरस नहीं होते हैं कोई encore काई क्युछन नही वो नॉपली अगर 30 दिन होता है तो सबी में साथ दिन हो रहा है तो आप सोचिए कि साथ दिन में एक डेट लेयर उसकिन महा जमा हो रही है तो अगर आप उसका ध्यार नहीं रखेंगे तो हो तो स्किन भट्टे लगेगी पैरों को एक उनगुने पाने के टब में उसे दुबोएए पांच से दस मिनट तक दुबोएए कोई नमक किसी चीज की ज़रूराई नहीं है कपूर कुछ नहीं चाहिए उसके बाद तॉलिये से अच्छी तरह डाप ट्राई कीजे और उसके बाद फुट क्रीम फुट क्रीम हमेशा अलग से आती है क्योंकि इसके अंदर यूलिया सालसिक होता है अगर आप फेस्ट क्रीम फीट पर लगाएंगे वो अंदर ही नहीं जाएगी अच्छी तरह से फुट क्रीम की मसाज करें और अगर ज्यादा भट रहे हैं तो रात को पॉटल का सॉक्स प आपकेजिए लेकिन फुट क्रीम की लहनियत आपकी जिंदगी में सब्दी और कर्मी दोनों के लिए है और ये बात मेल्स और फीमेल्स दोनों पर लागू होती है क्योंकि या तो आपने अपन चप्टल पहनी है या आपने जूते सारे जिट पहने है तो दोनों चीजे हम आप चाहे हमारे पैर बंदने के यह नहीं पड़े थे, लेकिन हमने उन्हें जूतों में बान दिया है, तो अब हमें उनका थैम रखना पड़ेगा, तो अपने पैरों को सॉफ्ट रखे, अपने पैरों को हिम्मत दीजिए के वो आपकी जितगी की दौड में आपका साथ दे लेट सबको डाउनलोड कीजिए, कुछ भी आपके दिमाद में आता है, हमें लिके भेजिए, विव त्वाइन आंसर, टेक केर